Welcome to my YouTube channel. तो आज लेकर आई हूँ इन ब्यूटीफुल सी latkan का ट्यूटोरियल। ऐसी latkan आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, जिसे लोग अक्सर लहंगे में, लहंगे के ब्लाउज़ में और फ्रॉक में यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कपड़े का स्क्वायर पीस कट किया है, जो चार इंच है लंबाई चौड़ाई इसकी। इस पर मैं गोटा लेस स्टिच कर रही हूँ। एक एक लाइन इस तरह से स्टिच कर लेनी है और पूरे इस पर पाँच लाइन में लगा रही हूँ। ये स्ट्रेट भी लगानी है और उसके बाद इसके बाद क्रॉस सेक्शन में भी लगानी है। तो इस तरह से पाँच पाँच लाइन लगा लेनी है और ये दो पीस रेडी करने हैं एक latkan के लिए, और दोनों साइड latkan लगेंगी तो ये चार पीसेस हो जाएँगे। तो इस तरह से ये रेडी कर लेने हैं। एक latkan के लिए दो स्क्वायर पीस रेडी हो गए हैं। अब इन दोनों को आपस में, दोनों की राइट साइड आपस में मिलाते हुए रखूँगी मैं, और इसके चार साइड्स हैं तो सिर्फ तीन साइड पे यहाँ पर मैं सिलाई लगाऊँगी। तो देखिए यहाँ से सिलाई लगानी शुरू करनी है दोनों को आपस में रखते हुए, राइट साइड दोनों की। और गाइस इसकी मैंने शॉर्ट वीडियो पहले अपने चैनल पर अपलोड कर दी थी, पर मैंने सोचा कि व्यूअर्स को अच्छे से समझ आ जाए इसलिए इसकी फुल वीडियो भी अपलोड की जाए, इसलिए मैं अब आप इसकी फुल वीडियो लेकर आई हूँ आपके लिए। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। अब मैंने यूज़ किया है ये गोल्डन डोरी, जो थोड़ी सी स्ट्रेचेबल होती है। तो यहाँ पर ये इसकी किनारी पर रखकर यहाँ पर इसे स्टिच कर लूँगी। गोल्डन डोरी की जगह आप यहाँ पर कपड़े की जो डोरी बनाते हैं वो भी बना सकते हैं, रेड कलर की ही वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जैसे आपकी चॉइस हो वैसे लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और कोई भी डाउट हो आपको, कुछ भी समझ नहीं आया हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो देखिए इस तरह से कपड़े की सिलाई लगा लेनी है और उसको अब यहाँ पर हमने पलट लिया है। इस बॉक्स को, पोटली को थोड़ा सा फ्लफ़ी बनाने के लिए मैंने ये फॉर्म का यूज़ किया है। तो ये इस तरह से फॉर्म ली है जिसको मैं छोटे छोटे पीसेस इसके कट कर लूँगी। फॉर्म की जगह आप यहाँ पर वेस्टेज कपड़ा भी उसको भी इस तरह से छोटे छोटे से कट्स करके वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे ये फॉर्म का यूज़ किया है। अब इसको ये जो हमारा बैग सा बना था इसके अंदर पूरा फिल कर दूँगी अच्छी तरह से। इसके बाद जो इस बॉक पोटली की एक साइड जो बची है किनारी, वो यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। कपड़ा अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक सिलाई इस तरह से लगा लेंगे। तो ये हमारा रेडी हो चुका है। अब मैंने स्क्वायर पीस लिया है टू इंच का। इन दोनों को ट्रायंगल शेप में बनाते हुए कुछ इस तरह से इसकी एक किनारी पर यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है, जैसे हम नॉर्मल latkan बनाते हैं उस तरह से, बस इसके बीच में डोरी नहीं डालनी है। अब इसको हम यहाँ पर पलट लेंगे, किसी भी चीज़ की हेल्प से इसे पलट सकते हैं। कुछ इस तरह से आ जाएगा ये। अभी मैंने दो गोल्डन पर्ल्स लिए हैं। अब इनको हम सुई की हेल्प से, नीडल की हेल्प से यहाँ पर इसमें बैग में अपनी पोटली से जो बनी है इसमें अटैच कर लेंगे। तो पहले ये देखिए ट्रायंगल में सुई निकालनी है बिल्कुल टॉप पर उसके। उसके बाद ये दोनों पर्ल्स जो हैं गोल्डन मोती, ये मैं सुई में डाल लूँगी। उसके बाद अब हम इसे जो हमारे ये पोटली सी है, बैग है, इसके किनारी पर बिल्कुल नीचे की साइड इसे टक कर देंगे। यहाँ पर काफ़ी अच्छे से इसे पक्का करके अटैच कर लेना है। देखिए यहाँ पे नीचे की साइड किनारी पर लगा रही हूँ मैं, और ये सिर्फ एक साइड पर नहीं लगा रही हूँ, जो बैग के latkan के हमारी ये बाकी दो साइड्स बची हैं साइड वाली, इन पे भी मैं इसी तरह से सेम ये latkan मोती लगाकर और ये नीचे का ट्रायंगल बनाकर कपड़े का ये अटैच कर लूँगी। और मोती की जगह आप चाहें जो मर्ज़ी एसेसरीज इसमें यूज़ कर सकते हैं, या फिर दो मोती की जगह आप तीन या चार मोती भी लगा सकते हैं, बट मुझे ये वाला ज़्यादा ठीक लग रहा था, बेटर लग रहा था, इसलिए मैंने इसे ऐसे बना दिया। और इसकी दोनों साइड इस तरह से ही ये latkan सी नीचे मैंने बना ली है। तो इस तरह से ये देखिए हमारी ये latkan बनकर रेडी हो चुकी है। Thank you for watching.